सो फाइनल दोस्तों आप लोग देखोगे IDFC फर्स्ट ने अपने क्वार्टर वन के जो आंकड़े हैं वो पब्लिश कर दिए। तो चलिए फटाफट से देखते हुए क्वार्टर वन के आंकड़े कैसे आते हुए नजर आए हैं, साथ में और क्या कुछ अनाउंसमेंट की गई है बैंक के द्वारा इस आज की जो बोर्ड मीटिंग हुई इसके दौरान। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे हम डिस्कस करेंगे इसे स्टैंड अलोन रिजल्ट्स को लेकर। All figure in rupees lakh में दे रखी है, लेकिन मैं आपको भैया करोड़ में कन्वर्ट करके बताऊंगा। यहाँ पर आपको क्वार्टर एंडेड और यहाँ पर आपको प्रीवियस ईयर एंडेड रिजल्ट्स देखने को मिल रहे हैं। अगर बात करें टोटल इनकम की या टोटल रिवेन्यू आप जिसको बोलोगे, तो अब की बार जो टोटल इनकम हमें देखने को मिली है वो तकरीबन आप लोग देखोगे आठ हज़ार दो सौ इक्यासी करोड़ की, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में क्या थी सात हज़ार आठ सौ इक्कीस करोड़ की। तो प्रीवियस क्वार्टर से आप लोग देखोगे इसके इनकम में हमें जो ना भी जंप देखने को मिला। वहीं प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में पाँच हज़ार सात सौ सतहत्तर करोड़ की, तो वहाँ से भी आप लोग देखोगे इनकम में हमें जो ना भी जंप देखने को मिला है। तो इनकम हमें ओवरऑल अच्छी आते हुए नजर आई है। साथ में अगर बात करें इसके एक्सपेंडिचर को लेकर, यानी जो टोटल खर्चे हमें देखने को मिले हैं जून क्वार्टर के दौरान आप लोग देखोगे छः हज़ार सात सौ इक्यासी करोड़ के, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में क्या थे छः हज़ार दो सौ तिरसठ करोड़ के। तो प्रीवियस क्वार्टर से इसके एक्सपेंस हमें बढ़ते हुए नजर आए हैं। वहीं प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में चार हज़ार आठ सौ तैंतीस करोड़ के इसके एक्सपेंस थे, तो वहाँ से भी आप लोग देखोगे एक्सपेंसेस में बढ़ोतरी है। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर एक्सपेंस में बढ़ोतरी और quarter year on year basis पर भी। ये अगर बात करें इसके प्रोविजंस को लेकर, यानी यहाँ पर आप लोग देखोगे जो क्वार्टर वन के दौरान प्रोविजंस रहे हैं वो है चार सौ छिहत्तर करोड़ के, जबकि प्रीवियस में क्या थे चार सौ बयासी करोड़ के, प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में तीन सौ सात करोड़ के। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर इसके प्रोविजंस में गिरावट हुई है और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर से कंपेयर करें तो वहाँ से प्रोविजंस में बढ़ोतरी देखने को मिली है। तो अब की बार आप लोग देखो जो रिवेन्यू है वो इसके एक्सपेंस से ज़्यादा है, तो इसका मतलब फिर से बैंक को प्रॉफिट हुआ है। कितना प्रॉफिट हुआ चलिए जानते भी net profit for the period. तो यहाँ पर आप लोग देखोगे अब की बार जो प्रॉफिट हुआ सात सौ पैंसठ करोड़ का। जी हाँ, सात सौ पैंसठ करोड़ का कंपनी ने प्रॉफिट बनाया, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में क्या था आठ सौ दो करोड़ का प्रॉफिट था। वहीं प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में चार सौ चौहत्तर करोड़ का प्रॉफिट। तो quarter on quarter on quarter basis पर प्रॉफिट में डिक्लाइन है। वहीं प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर से कंपेयर करें तो वहां से प्रॉफिट में शानदार जंप हमें देखने को मिला है। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर काफ़ी शानदार रिजल्ट्स आते हुए नजर आए हैं। ईपीएस की बात करें यानी अर्निंग पर शेयर की, तो एक रुपये सोलह पैसे रहा, जबकि प्रीवियस में क्या था एक रुपये अट्ठाईस पैसे और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में सेवेंटी सिक्स पैसे। तो ये इसके रिजल्ट्स रहे हैं। एनपीए की मैं बात करूं, यानी जो नेट एनपीए जो रहे नॉन परफॉर्मेंस एडवांस, वो यहाँ पर आप लोग देखोगे तकरीबन हमें देखने को मिले इस क्वार्टर के दौरान एक हज़ार एक सौ उनचास करोड़ के, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में क्या थे एक हज़ार तीन सौ चार करोड़ के। तो प्रीवियस क्वार्टर से जो, जो इसके एनपीए हैं, ठीक है, तो वो हमें घटते हुए नजर आए हैं, काफ़ी अच्छी बात है। और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर से भी आप लोग देखोगे वहाँ पर क्या थे एक हज़ार छः सौ तिरपन करोड़ के, तो वहाँ से भी एनपीए में गिरावट आई है। तो एनपीए काफ़ी शानदार हमें जो अभी टूटते हुए नजर आए हैं, ये बहुत अच्छी बात है। और इसके साथ अगर बात करें कुछ अनाउंसमेंट की, तो यहाँ पर आप लोग देखोगे भी इसके द्वारा क्या कुछ अनाउंसमेंट किया गया। आई थिंक कुछ भी अनाउंसमेंट नहीं हुआ भाई। यहाँ पर जो ये नोट्स है ना, वीडियो को पोस्ट करके डिटेल में पढ़ लेना। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। और एक बात और, अभी देखो पहले ही कंपनी के द्वारा अनाउंसमेंट कर दिया गया कि IDFC और IDFC first bank ये दोनों के दोनों मर्ज होने वाले, जैसे एचडीएफसी और HDFC bank मर्ज हुए ना उसी प्रकार से। And thank you for watching the video.